Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज के इस वीडियो में हम अपने poverty chapter को आगे बढ़ाएंगे, यानी कि गरीबी को आगे बढ़ाएंगे। ऑलरेडी हमारे देश में गाइज बहुत गरीबी बढ़ रही है, जिसे कि हमें कम करना है। सरकार को गरीबी को हटाना चाहिए, लेकिन आज हम पढ़ेंगे कि इस गरीबी को कैसे नापा जाता है और हटाएंगे कैसे, वो बाद में पढ़ेंगे। वो बहुत सारी योजनाएं बनती रहती हैं हर साल कि कैसे गरीबी को हटाना है, बट इस गरीबी को मापा कैसे जाता है, मेजर्स कैसे किया जाता है पॉवर्टी को, वो आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे। बड़ा मज़ेदार टॉपिक है गाइज और बहुत नॉलेज आपको देने वाला है ये टॉपिक कि किस तरीके से हम अपनी गरीबी को, अपने देश की गरीबी को मापते हैं। तो सबसे पहले गाइज एब्सोल्यूट पॉवर्टी दो तरीके से नापते हैं। पहला होता है एब्सोल्यूट पॉवर्टी, ये कहता है कि जो इंसान अपनी बेसिक नीड पूरी नहीं कर पा रहा और एक गरीबी रेखा जिसे Poverty Line कहते हैं उसके नीचे आएगा तो उसे हम गरीब कहेंगे। यानी कि जो भी लोग इस Poverty Line से नीचे आते हैं उनको क्या कहा जाता है, गरीब कहा जाता है और वो एब्सोल्यूट पॉवर्टी कहलाता है। ठीक है, जबकि रिलेटिव पॉवर्टी क्या होता है गाइस, रिलेटिव पॉवर्टी होता है यानी कि अपने आप को दूसरे से कंपेयर करो और दुखी हो जाओ। अक्सर आज के जीवन में गाइस हम लोग इंस्टाग्राम और सोशल मीडिया देख कर ना यही रिलेटिव गरीबी महसूस करते हैं बहुत ज़्यादा, जिसमें हम अपनी लाइफ को कंपेयर करते हैं विद द अदर पर्सन और परेशान होते हैं, दुखी होते हैं। उसे कहते हैं हमारा रिलेटिव पॉवर्टी। जब हम अपनी लाइफ को कंपेयर करते हैं दूसरे की लाइफ से और अपने आप को गरीब ठहरा देते हैं, भले ही हमारे पास चीज़ें हों, भरपूर हैं, लेकिन जब हम उसे कंपेयर कर रहे हैं विद द अदर और उसके कंपैरिजन में हम गरीब हैं, अरे वो वाला बंदा तो बहुत अमीर है, हम गरीब हैं, जबकि हमारे पास सारी चीज़ें हैं, तो that is called the relative poverty. आप अपने आप को रिलेट कर रहे हो किसी और के साथ और गरीब कहला रहे हो, तो वो होती है रिलेटिव पॉवर्टी। जबकि एब्सोल्यूट पॉवर्टी गाइस जो मेन मुद्दा है उस पर बात करूंगी। एब्सोल्यूट पॉवर्टी कौन सी होती है? जब हम गरीबी रेखा से नीचे आते हैं तो उसे एब्सोल्यूट पॉवर्टी कहा जाता है। अब ये गरीबी रेखा क्या होती है गाइस? तो सबसे पहले पर्सन थे दादा भाई नौरोजी, यानी कि प्री इंडिपेंडेंस से, यानी कि जब हमें आज़ादी नहीं मिली थी उससे पहले दादा भाई नौरोजी थे जिन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट किया था इस गरीबी रेखा को पहचानने का। ठीक है, और इन्होंने जेल में रहने वाले लोगों की डाइट को देखकर पता लगाया था कि कितनी किस इंसान की आवश्यकता होती है खाना खाने की, और अगर वो उसकी पूरी हो रही है तो वो गरीबी रेखा से ऊपर है, और अगर नहीं हो रही तो वो गरीबी रेखा के नीचे है, जिसे हम जेल कॉस्ट ऑफ लिविंग के नाम से जानते हैं। तो आपको ये नेम याद रखना है गाइज। क्यों याद रखना है? क्योंकि वन मार्क के एमसीक्यूज में पूछे जाते हैं। सो दादा भाई नौरोजी थे जिन्होंने जेल कॉस्ट ऑफ लिविंग का कैलकुलेशन किया था, लोगों की डाइट को देखकर पता लगाया था कि वो इंसान अपनी डाइट की कंजम्पशन पूरी ले रहा है नहीं ले रहा, और <coughs> वो Poverty Line के नीचे आ रहा है या नहीं आ रहा। सो, यानी कि ये जो गरीबी लाइन है गाइस, यानी कि ये जो Poverty Line है, ये हमारी बेसिकली दो चीज़ों पर डिपेंड होती है। <coughs> सबसे पहले तो गाइस हमारे एक्सपेंडिचर पे, यानी कि हम कितना खर्च कर रहे हैं। दूसरा हमारी कंजम्पशन कैलोरीज कितनी है, ठीक है। अब कैलोरीज तो हम दिन में बहुत सारी ले लेते हैं, लेकिन हम अपने खाने पे यानी कि कंजम्पशन पर खर्च कितना करते हैं वो भी डिसाइड करता है कि हम गरीब हैं या नहीं है। तो सबसे पहले ये पढ़ाने से पहले गाइज आपको मैं ये तीन पॉलिसीज़ बता दूं जिसके सिर्फ आपको नेम पता होने चाहिए। वन मार्क के एमसीक्यूज़ के लिए गाइज आपको आ, पता होने चाहिए कि पोस्ट इंडिपेंडेंस, ये तो दादा भाई नेहरू जी ने प्री इंडिपेंडेंस की बात करी थी, लेकिन पोस्ट इंडिपेंडेंस काफ़ी सारी पॉलिसीज़ आई थी जो इस पर स्टडी कर रही थी Poverty Line पर। तो 1962 में प्लानिंग कमीशन ने फॉर्म किया था एक स्टडी ग्रुप। 19 कब 62 में प्लानिंग कमीशन ने एक स्टडी ग्रुप तैयार किया था जो इस पर स्टडी कर रहा था। फिर उसके बाद 1979 में जाके task force on projection of minimum need and effective consumption demand, ये हमारी गाइज एक अलग स्कीम आई जिनका मेन काम क्या था कि हमारी मिनिमम नीड कितनी है और वो लोगों की पूरी हो रही है नहीं हो रही, Poverty Line मेजर करना, कितने लोग आते नहीं आते, वो सारी चीज़ें इनके अंडर थी। उसके बाद गाइज 1989 में थर्ड एक्सपर्ट ग्रुप, यानी कि यही सेम काम करने के लिए 1979 का जो उनको टास्क दिए गए थे उसी को करने के लिए 1989 में आफ्टर अ 10 ईयर एक और एक्सपर्ट ग्रुप क्रिएट कर दिया, चलो जाओ और स्टडी करो उस चीज़ पर, ठीक है। तो चलो ये तो ठीक है, इस तीन जो भी हमारे देश में तीन कदम उठाए गए, लेकिन हमारे कैसे पता चलता है खर्चे से या फिर हमारे कैसे कैलोरी इनटेक से। तो सबसे पहले हम मैं बात करूंगी खर्चे की। हमारा monthly per capita expenditure, monthly per capita expenditure पता MPCE, per capita expenditure MPCE से पता चलता है कि हम लोग गरीबी रेखा के ऊपर है या नहीं है। तो ये खर्च क्या बताता है गाइस, ये खर्च ना ये कहता है कि रूरल और अर्बन दो एरियाज होते हैं, यानी कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया गरीबी को शहरी तौर पर देखना और गांव के तौर पर देखना दो नज़रिया है। तो इन्होंने बोला अगर कोई इंसान कहाँ रहता है, गांव में रहता है और वो 816 रुपये अगर खर्च करता है महीने के अपने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर पर, तो वो गरीबी रेखा पर है। अगर इससे कम खर्च करता है तो नीचे है और इससे ज़्यादा खर्च करता है तो गरीबी रेखा के ऊपर है। तो मिनिमम 816 रुपये तो खर्च करने ही चाहिए गरीबी रेखा से ऊपर आने के लिए, इससे ज़्यादा ही खर्च करने चाहिए। जबकि शहर के लोगों के लिए क्योंकि यहाँ पर महंगाई ज़्यादा है तो उन्होंने हज़ार रुपये बोला। तो यानी कि खर्च कितना per capita expenditure, per person expenditure कितना होना चाहिए, हज़ार रुपये होना चाहिए शहर के लोगों के लिए। उन्होंने बोला अगर आप इतना कर रहे हो तो आप गरीबी रेखा से ऊपर आ जाओगे। इसके बाद उन्होंने कैलोरीज इनटेक की बात करी guys. Calorie intake again rural के लिए अलग था, अर्बन के लिए अलग था।
क्यों? क्योंकि अर्बन एरियाज में इतना ज़्यादा हार्ड वर्क जो होता है, मेहनत वाला काम नहीं होता, जबकि रूरल एरियाज में फिजिकल हार्ड वर्क बहुत ज़्यादा होता है। खेती करना, सब कुछ हैंड से काम किया जाता है, पूरे बॉडी का इस्तेमाल होता है, जबकि हमारे अगर आप अर्बन एरियाज में देखो तो सारा मशीन से होता है। तो यहाँ पर जो कैलोरी इनटेक था गाइस, रूरल एरिया के लिए 2400 कैलोरीज थी, जबकि अर्बन एरियाज के लिए 2100 कैलोरीज थी। अगर आप इतनी कैलोरीज ले रहे हो तो आप गरीबी रेखा के ऊपर हो, नहीं ले रहे तो नीचे हो। तो इसके बेस पर गरीबी Poverty Line को डिसाइड किया गया। कौन से दो फैक्टर्स थे गाइस? एक तो हमारा expenditure, monthly per capita expenditure, second हमारा कैलोरी इनटेक था। तो दोनों ही चीज़ों में आपको ये नंबर ज़रूर याद रखने हैं और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि वन मार्क के एमसीक्यूज में कुछ भी पूछा जाता है। अब इसके बाद आते हैं गाइस, जब हम अपनी पॉवर्टी को देखते हैं तो और Poverty Line का जो ग्राफ बनता है, ठीक है, ये सपोज करो Poverty Line है, तो तीन टाइप में पॉवर्टी को कैटेगराइज किया जाता है। एक होते हैं हमारे क्रॉनिक poverty. क्रॉनिक poverty किसे कहते हैं? जो गरीबी रेखा से लोग नीचे आते हैं, जो कभी गरीबी से ऊपर उठे ही नहीं, उनको हम बोलते हैं क्रॉनिक poverty, ठीक है, जो गरीबी रेखा से क्या है, नीचे है। उसके बाद आते हैं गाइस ट्रांजिएंट poverty. ट्रांजिएंट जो आज इंसान यहाँ है, कल ऊपर आ गया, फिर दोबारा गरीब हो गया। तो भाई ऐसा कौन इंसान होता है? ऐसे इंसान होते हैं गाइस जैसे जो आ, आपके सीजनल वर्कर्स होते हैं, जिनका काम एक टाइम पे चला, पैसा आया, लेकिन जब नहीं चला तो फिर दोबारा से उन्हें गरीबी का सामना करना पड़ता है, दो वक्त की रोटी के लिए भी तरसना पड़ता है। थर्ड होते हैं guys non poor. Non poor में आपको पता है जो गरीबी रेखा से जिनका दूर दूर नाता है। हमारे देश के अमीरों की अगर हम बात करें, Ambani, Adani and so on, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने शायद ही कभी गरीबी देखी हो, उनके बाप दादाओं ने, उनके पूर्वजों ने में भी देखी हो सकती है, लेकिन इनकी और आने वाली जनरेशन जो है वो तो कभी गरीबी नहीं देखेगी, इतना तो तय है। तो वो कहलाते हैं नॉन पुअर। सो ये है गाइस पॉवर्टी को किस कैटेगरी में हम लोग डिवाइड करते हैं। एक होता है क्रॉनिक poverty, जो हमेशा से लोग गरीब थे, बाप दादाओं से गरीब थे और आज भी गरीब है, उनको क्रॉनिक poverty कहते हैं। यानी कि वो कभी अमीर हुए ही नहीं, कभी वो Poverty Line के ऊपर आए नहीं। लेकिन ट्रांजिएंट poverty जो कभी नीचे कभी ऊपर, कभी Poverty Line से नीचे ऊपर होते हैं। नॉन पुअर जो कभी गरीब नहीं हुए। तो ये हमारी गाइस Poverty Line बताती है। हालांकि Poverty Line के ऊपर गाइस काफ़ी बड़ा टॉपिक है, जिसमें इवन Poverty Line जो है हमारे पुअर, अगर मैं एक Poverty Line का कंसेप्ट बताऊं आपको, दो पार्ट्स में डिवाइड कर देती है। ये होते हैं नॉन पुअर्स, ठीक है, यहाँ पे लिखते हैं हम नॉन पुअर्स, ठीक है, और यहाँ लिखते हैं पुअर्स।
ठीक है। तो गरीबों में भी बहुत टाइप के गरीब होते हैं, very poor, very very poor, और अमीरों में मतलब जो गरीब नहीं है वो मिडिल क्लास है, अपर मिडिल क्लास है, रिच है, वेरी रिच है। So there are many types of categories किस में, पॉवर्टी में, ठीक है। लेकिन जो ये Poverty Line का कंसेप्ट था ना गाइस, लोगों ने इसका विरोध भी किया कि ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है, आपको क्या लगता है सही है? कई लोगों ने इसके विरोध में ये बोला कि ये सिर्फ ये तो डिवाइड कर देता है कौन गरीब है कौन नहीं है, बट ये ये नहीं बताता कि कौन किसको किस चीज़ की नीड है। रोटी कपड़ा मकान के अलावा हमारी हेल्थ भी है, एजुकेशन भी, किस वजह से इसको हम गरीब ठहरा रहे हैं, किसको किस बेसिक नीड की क्या ज़रूरत है, हम उसे नहीं डिवाइड कर रहे, उसे नहीं हम देख रहे, हम सिर्फ ये देख रहे हैं ऊपरी तौर पर ये गरीब है और ये गरीब नहीं है, लेकिन किस वजह से, ठीक है। तो किसी ने इसका विरोध भी किया और लोगों ने इवन ये भी बोला कि भाई हम इसमें सोशल फैक्टर्स तो देख ही नहीं रहे जि, जिसकी वजह से ये गरीबी हो रही है। तो ये भी एक चीज़ थी जो हमने Poverty Line के अगेंस्ट बोली थी कि भाई इसमें हमें ये तो पता ही नहीं चल रहा कि कौन सा सोशल फैक्टर है जिसकी वजह से गरीबी दूर हो रही है या उसे कैसे हम ठीक कर सकते हैं। तो ये चीज़ें गाइस Poverty Line के लिए देखी गई थी। तो कई लोगों ने इसके अगेंस्ट में भी बोला था, but of course Poverty Line से हम लोगों को गरीबी रेखा जिसे कहते हैं, बहुत चीज़ें पता चलती है कि भाई हमारे देश की क्या स्थिति है। और आज के देश में, आज के टाइम में गाइस आपको हर जगह कोने-कोने पर देश की गरीबी नज़र आ जाएगी और इसे दूर करने में हमें ही आगे बढ़ना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। और इसके अलावा गाइस आपको जो भी डाउट है इंस्टाग्राम पर या टेली, टेलीग्राम नहीं सॉरी youtube पर पूछ सकते हैं। और येस, अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना। Thank you.